हेलो मैं सोल फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे जहाँ पे भी होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज के इस वीडियो में। Thank you so much मुझे इतना सारा प्यार देने के लिए and I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से हेल्प कर पाती हूँ, चाहे वो कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करके हो या फिर टैरो कार्ड रीडिंग के थ्रू। अगर आपने मेरा ये चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो please like, share and subscribe to the channel. And आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप मुझे कुछ भी बताना चाहते हैं तो, या आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो। सो, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज का वीडियो है part number six multi dimensional anatomy में, जिसमें हम जान रहे हैं कि हमारा टेम्पलेट्स ऑफ मैटर क्या है, जिसपे पूरा ये यूनिवर्स क्रिएटेड है। सो, जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखे हैं पार्ट नंबर वन से लेके पार्ट नंबर फाइव तक, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी और आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। सो, शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, हम जानेंगे कि पार्टिकाई ग्रिड्स क्या होती हैं, इसके साथ साथ हम जानेंगे कि लॉन्स क्या हैं, कि लॉन कोड्स क्या होते हैं और मॉर्फोजेनेटिक फील्ड क्या होती है। सो बेसिकली मॉर्फोजेनेटिक फील्ड के बारे में हमने पहले भी बात किया है, उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। सो, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पार्टिकाई ग्रिड्स के बारे में। पार्टिकाई ग्रिड्स क्या है? सो, इसे समझने के लिए बहुत सिंपल लैंग्वेज में अगर हम इसे समझें तो पार्टिकाई ग्रिड्स बेसिकली फैब्रिक है मॉर्फोजेनेटिक फील्ड स्ट्रक्चर का, यानी कि मॉर्फोजेनेटिक फील्ड का जो फैब्रिक है उसी को हम पार्टिकाई ग्रिड्स बोलते हैं। ओके, पार्टिकाई ग्रिड जो है वो पार्टिकाई यूनिट से बनता है और हमारे सिस्टम में एक पार्टिकम ग्रिड है जो पार्टिकम पार्टिकल से बनता है, और जो हमारा पैरेलल यूनिवर्स है जिसको हम एंटी पार्टिकल यूनिवर्स बोलते हैं वो एक पार्टिके ग्रिड है। ओके, सो पार्टिकाई ग्रिड जो है वो ग्रुपिंग्स ऑफ पार्टिकाई यूनिट्स है, यानी कि बहुत सारे ग्रुप्स ऑफ पार्टिकाई यूनिट्स मिलके एक पार्टिकाई ग्रिड को बनाते हैं। सो, इस ग्रुप में क्या होता है, बेसिकली जो पार्टिकम यूनिट्स हैं वो एक साथ आते हैं, ग्रुप होते हैं, एक साथ जुड़ते हैं, ग्रुप होते हैं और एक स्ट्रैंड्स को क्रिएट करते हैं। इसी तरीके से जो पार्टिकाई पार्टिके है वो भी ग्रुप करता है और एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं। सो, ये सबसे पहले जो क्रिएट करते हैं जिस फॉर्म को, उसे हम स्ट्रैंड्स कहते हैं। ये जो स्ट्रैंड्स हैं ये इलेक्ट्रोटोनल एनर्जी यूनिट्स हैं। ये जो स्ट्रैंड्स हैं ये ग्रुप होते हैं, ये जुड़ते हैं एक साथ ताकि ये ग्रिड्स बना सके, पार्टिकाई ग्रिड्स बना सकें। और ये जो पार्टिकाई ग्रिड्स हैं ये कारपेट ऑफ लाइट है जो लिटिल फाइबर ऑफ लाइट से बनके बनता है, जो कि हमारी यूनिफाइड फील्ड ऑफ एनर्जी है जो एग्जिस्ट करती है सब चीज़ों के पीछे। सो पार्टिकाई ग्रिड को हम बहुत सिंपल लैंग्वेज में अगर समझें, सो ये कारपेट ऑफ लाइट है, unified field of energy field है जो कि जो बहुत ही छोटे छोटे लिटिल फाइबर्स ऑफ लाइट से मिलके बनती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फैब्रिक है पार्टिकाई ग्रिड्स का।
जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसे फोटो में देख सकते हैं कि ये हमारा एक स्ट्रैंड है जो कि पार्टिकाई का एक स्ट्रैंड है। इसी तरीके से एक ये पार्टिके का स्ट्रैंड है जो कि हॉरिजॉन्टल फॉर्म में है। इसी तरीके से यह पार्टिकम का एक स्ट्रैंड है जो कि वर्टिकल स्ट्रैंड में है। जब ये तीनों मिलते हैं, ग्रुप करते हैं, तो बनता है हमारा इस तरीके से पूरा, अ, एक फील्ड, एक कारपेट ऑफ लाइट, एक फैब्रिक तरीके से जैसे कपड़ा सिलते हैं उस तरीके से एक हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस में ये एक रेडी होता है हमारा पार्टिकाई ग्रिड। ओके, हमने बहुत टाइम पहले जब हमारा, आपने अगर देखा हो, आपने देखा ही होगा सभी ने, टीवी में हमारे, अ, ये पार्टिकाई ग्रिड्स हम देख सकते हैं। जैसे मैं फोटो भी ऐड कर दूंगी, सो इस फोटो में भी आप देख सकते हैं कि कैसे हमारे ये जो पार्टिकम और पार्टिक, पार्टिकाई ग्रिड्स हैं, ओके, ये पूरा एक कारपेट ऑफ लाइट जो है ये पूरा पार्टिकाई ग्रिड्स को बनाता है। ठीक है, सो ये जो लाइट्स हैं हमारी हॉरिजॉन्टल लाइंस और वर्टिकल लाइंस जो हमारे टीवी में भी आप देख सकते हैं। अगर आप इन्हें जूम करके थोड़ा पास से देखेंगे तो आप इन्हें देखेंगे कि ये लाइट है, बहुत छोटे-छोटे लिटिल फाइबर्स ऑफ लाइट है जिनसे मिलके ये कारपेट ऑफ लाइट बना है, ये पूरा पार्टिकाई ग्रिड बना है। ओके, सो यही है हमारा पार्टिकाई ग्रिड। ओके, सो पार्टिकाई ग्रिड का मतलब है कि बहुत छोटे-छोटे पार्टिकाई और पार्टिके और पार्टिकम जो हैं ये स्ट्रैंड्स बनाते हैं। सबसे पहले ग्रुप करते हैं एक दूसरे के साथ में, जिससे कि स्ट्रैंड्स बनते हैं, और स्ट्रैंड्स बनने के बाद में ये इकट्ठे होके एक दूसरे से मिलते हैं जो कि एक ग्रिड की तरह बनता है। ओके, तो जिसे हम कारपेट ऑफ लाइट कहते हैं। और ये जो कारपेट ऑफ लाइट है ये यूनिफाइड फील्ड ऑफ एनर्जी है जो एग्जिस्ट करती है हर किसी के पीछे, हर किसी चीज के पीछे। सो, अब हमने जाना कि जो पार्टिकाई ग्रिड्स हैं जो वो की फैब्रिक है मॉर्फोजेनेटिक फील्ड स्ट्रक्चर का, और पार्टिकाई यूनिट्स जो हैं वो ग्रुप करते हैं ताकि वो इंटरवोवन स्ट्रैंड्स बना सकें, और इन इंटरवोवन स्ट्रैंड से फिर ग्रिड्स बनती हैं। और ये जो ग्रिड्स बनती हैं पार्टिकाई ग्रिड्स, ये इलेक्ट्रोटोनल सब्सटेंस है जिससे कि हमारी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो है वो बाहर फैशन आउट होती है। ओके, और ये जो पार्टिकाई ग्रिड्स है ये यूनिफाइड फील्ड ऑफ पार्टिकाई यूनिट्स है। सो पार्टिकाई ग्रिड्स फॉर्म करते हैं, अ, फ्रीक्वेंसी बैंड्स को, ओके, जो कि डायमेंशनल फील्ड्स को क्रिएट करते हैं, और फिर वो इंडिवे-, इंडिविजुअल मॉर्फोजेनेटिक फील्ड्स को क्रिएट करते हैं। Okay, so carpet of light and sound जो एग्जिस्ट करता है सभी मेटाफॉर्म और कॉन्शियस आइडेंटिटी के पीछे, वही हमारा पार्टिकाई ग्रिड है। So group of partikai units is equal to partikai grids. अब हमने जाना कि कैसे सबसे पहले बिगनिंग में, इन द बिगनिंग जो हैं गॉड हैं, भगवान हैं, और उनकी इच्छा हुई, there was a intention to create. Okay, उनकी इच्छा हुई कि मुझे क्रिएट करना है, मैं एक हूँ, मैं अनेक होना चाहता हूँ। उस एक से अनेक होने में वो जो इंटेंशन था उनका, वो लव था, उन्हें क्रिएट करना था लव से। सो, सबसे पहले गॉड का प्राइमल फोर्स आया जो कि मनु माना ईरा है, गॉड फोर्स मतलब गॉड कॉन्शियसनेस। ओके, सबसे पहले गॉड की कॉन्शियसनेस आई जो कि मनु माना ईरा है। गॉड की कॉन्शियसनेस के बाद में गॉड के सब्सटेंसेस आए जो कि पार्टिकाय, पार्टिके, पार्टिकम है, यानी कि गॉड की कॉन्शियसनेस। ओके, अब गॉड की कॉन्शियसनेस और गॉड की एनर्जी, जो प्राइमल सब्सटेंसेस हैं वो गॉड की एनर्जी है और प्राइमल फोर्सेस गॉड की कॉन्शियसनेस है। सो कॉन्शियसनेस और एनर्जी मिलने के बाद में स्ट्रक्चर्स बनने शुरू हुए और जो पहला स्ट्रक्चर बनना शुरू हुआ वो था पार्टिकाई ग्रिड। पार्टिकाई ग्रिड के बारे में हमने जाना कि कैसे जो गॉड की जो एनर्जी है वो एक साथ मिलके एक ग्रुप बनाते हैं, वो ग्रुप से स्ट्रैंड्स क्रिएट करते हैं और स्ट्रैंड्स मिलके एक पार्टिकाई ग्रिड्स को क्रिएट करते हैं। ये जो ग्रिड्स हैं ये कारपेट ऑफ लाइट है जिसमें बहुत छोटे छोटे इलेक्ट्रोटोनल लाइट और साउंड के हमारे फील्ड्स हैं, हमारी चीज़ें हैं। सो ये हमारा पहला था पार्टिकाई ग्रिड। अब इसके बाद में जब एक बार ये पहला स्ट्रक्चर बनना शुरू हुआ पार्टिकाई ग्रिड, इसके बाद आता है हमारा कीलॉन्स और कीलॉन्स के बाद आते हैं हमारे कीलॉन कोड्स। ओके, और कीलॉन कोड्स से हमारे बनते हैं मॉर्फोजेनेटिक फील्ड। तो अब हम जानते हैं कि कीलॉन्स क्या हैं। सो बेसिकली कीलॉन्स जो हैं वो डायमेंशनलाइज्ड पार्टिकाई कंपोजिट फॉर्म्स हैं जो कि फॉर्म करते हैं सारे पार्टिकाई ग्रिड्स के फैब्रिक के चारों तरफ। यानी कि बहुत सारे जो पार्टिकाई ग्रिड्स हैं वो इस तरीके से क्रिएट होते हैं और जो क्रिस्टल्स हैं इनके ऊपर जो है हमारे क्रिस्टल क्लस्टर्स बनते हैं, कीलॉन्स बनते हैं। यानी बहुत सारे पार्टिकाई ग्रुप करते हैं एक साथ ताकि वो क्रिस्टल क्लस्टर्स बना सकें जो कि क्रीलॉन, जो कि कीलॉन्स होते हैं। ओके, और कीलॉन्स एक सर्टेन ज्योमेट्रिकल मैथमेटिकल लॉज को फॉलो करते हैं जो कि अप्लाई होता है इस तरीके से कि कौन सा डायमेंशनल स्ट्रक्चर किस तरीके से बनेगा। एक सेट ऑफ ऑर्डर है जिस सेट ऑफ ऑर्डर को वो फॉलो करते हैं। ये जो कीलॉन्स हैं ये क्रिस्टल्स की तरह दिखते हैं, या मैं बोलूँ इनका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है जिसके अंदर एक डेफिनेट फॉर्म और शेप इन्हें दिया गया है। सो बेसिकली कीलॉन वो पहला स्टेप है उस ट्रांजिशन में जब कॉन्शियसनेस यानी गॉड की जो कॉन्शियसनेस है वो प्री मैटर सब्सटेंस में बनती है। सो कीलॉन जो है वो क्रिस्टल क्लस्टर्स के तरीके से दिखते हैं जो कंपोज होते हैं, जो कि पार्टिकाई ग्रिड से मिलके बनते हैं और ये एम्बेडेड होते हैं ग्रिड्स के ऊपर, जो बिल्ड होते हैं ग्रिड्स के ऊपर। यानी कि जो कीलॉन्स हैं वो एक वोल्टेज की तरीके से हैं, वो वॉल्स ऑफ कॉन्शियसनेस हैं। ओके, जो पार्टिकाई ग्रिड्स के ऊपर बनते हैं। पार्टिकाई ग्रिड्स हमारे बेसिकली एक तरीके का कारपेट है, एक फैब्रिक है जो कि नीचे बना हुआ है जिससे कॉन्शियसनेस बनेगी। उस कारपेट ऑफ लाइफ पे, उस फैब्रिक के ऊपर कीलॉन्स होते हैं, कीलॉन कोड्स होते हैं। ओके, इस क्रिस्टल क्रिस्टल क्लस्टर्स होते हैं, जैसा आप फोटो में देख सकते हैं। ये हमारी पार्टिकाई ग्रिड है और ये हमारे कीलॉन्स हैं जो क्रिस्टल क्लस्टर्स हैं। और जो नेक्स्ट फोटो है इसमें हम देख सकते हैं कि कैसे ये पार्टिकाई ग्रिड के ऊपर हमारे क्रिस्टल क्लस्टर्स जो हैं, जो कीलॉन्स हैं, वो किस तरीके से एम्बेडेड होते हैं।
सो, ये जो कीलॉन्स हैं वो हमारे वोल्टेज हैं, वो वॉल्स ऑफ कॉन्शियसनेस हैं और जित कितना अमाउंट ऑफ कीलॉन्स एक डायमेंशन पे होगा वो डिटरमाइन करेगा कि कितनी कॉन्शियसनेस वो डायमेंशन कैरी कर सकता है। यानी कीलॉन्स ही डायरेक्ट करते हैं कि कितने स्ट्रैंड्स कितने स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए हम कैपेबल हैं फॉर्म करने के लिए। यानी एक डीएनए के स्ट्रैंड्स को क्रिएट करने के लिए हमें कीलॉन्स की ज़रूरत है। अगर हमारे टेम्पलेट ऑफ आइडेंटिटी में 12 कीलॉन्स हैं तो हम सिर्फ हमारे पास उतने ही कीलॉन्स हैं कि हम एक डीएनए स्ट्रैंड को बना सकते हैं। सो, 12 डायमेंशनल बायोलॉजिकल बीइंग के लिए यानी 12 स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट क्रिएट करने के लिए हमारे पास मिनिमम 144 कीलॉन्स होने चाहिए एक टेम्पलेट के अंदर। जो कीलॉन्स हैं वो बिल्ड करते हैं मैटर को, इस एटॉमिक स्ट्रक्चर को, यानी सभी चीज़ों के पीछे एक एटॉमिक स्ट्रक्चर है, उसको क्रिएट करने के लिए हमें कीलॉन्स चाहिए। So keylons basically three dimensional forms of light and sound waves हैं। सो वन डायमेंशन को क्रिएट करने के लिए, एक डायमेंशन को क्रिएट करने के लिए हमें 12 कीलॉन्स चाहिए, 12 कीलॉन्स चाहिए। इसी तरीके से दो डायमेंशन को क्रिएट करने के लिए, सेकंड डायमेंशन को क्रिएट करने के लिए हमें 24 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन थ्री को क्रिएट करने के लिए हमें 36 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन फोर को क्रिएट करने के लिए हमें 48 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन फाइव को क्रिएट करने के लिए हमें 60 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन सिक्स को क्रिएट करने के लिए हमें 72 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन सेवन को क्रिएट करने के लिए हमें 84 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन एट को क्रिएट करने के लिए हमें 96 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन नाइन को क्रिएट करने के लिए 108 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन टेन को क्रिएट करने के लिए डायमेंशन 120 डायमेंशन टेन को क्रिएट करने के लिए 120 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन 11 को क्रिएट करने के लिए 130 कीलॉन्स चाहिए। डायमेंशन 12 को क्रिएट करने के लिए 144 कीलॉन्स चाहिए। सो बेसिकली हमारे 12 डायमेंशंस को क्रिएट करने के लिए हमें 144 कीलॉन्स चाहिए। ओके, सो अब हम समझ चुके हैं कि जो हमारी पार्टिकाई यूनिट्स है वो एक इंटरवीवन फॉर्म ऑफ फैब्रिक है, यानी एक फैब्रिक है, एक कपड़ा है, एक कारपेट ऑफ लाइट है जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इंटरवोवन स्ट्रैंड्स के मिलके बनती है, जो स्केलर वेव्स एक एनर्जी फील्ड है जो ज़्यादा से ज़्यादा गॉड की कॉन्शियसनेस को पुल करके आती है। और इस गॉड की कॉन्शियसनेस को सर्कुलेट करने के लिए, उस एनर्जी को सर्कुलेट करने के लिए हमें पार्टिकाई ग्रिड्स की ज़रूरत है। और पार्टिकाई ग्रिड एक टू डी स्ट्रक्चर है जो पुल करता है ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म्स, जिसको हम बोलते हैं कीलॉन्स। कीलॉन्स जो है थ्री डी कॉन्शियसनेस यूनिट्स है जो कि पार्टिकाई पार्टिके पार्टिकम से मिलता है, यानी कीलॉन्स हमारा थ्री डी कैरियर है कॉन्शियसनेस फोर्स का। अब हम जानते हैं कि कीलॉन कोड्स क्या होते हैं। सो बेसिकली कीलॉन कोड्स जो हैं वो कॉम्प्लेक्स ग्रुपिंग्स ऑफ कीलॉन्स हैं जो डायरेक्ट करते हैं, जो शेप करते हैं ओके रूपरेखा देते हैं एनर्जी को, जिससे हमारा फॉर्म जो है वो बिल्ड होता है, जिस पे हमारा फॉर्म बिल्ड होता है। सो पार्टिकाई और ग्रिड जो है वो बेस सेट करते हैं फॉर्म ऑफ एनर्जी का, और कीलॉन्स उसमें सब्सटेंस, उस फॉर्म में सब्सटेंस ऐड करते हैं, और कीलॉन कोड्स जो हैं वो फर्दर उस एनर्जी स्ट्रक्चर को फ्लैश आउट करते हैं, फ्लैश फ्लैश आउट करते हैं, जिसपे पार्टिकल्स जो है वो मैनिफेस्ट होंगे। सो कीलॉन कोड्स बेसिकली डायरेक्ट करते हैं फ्लो ऑफ एनर्जी का, ओके, कि जो पार्टिकल यूनिट्स हैं वो एक फॉर्म लेके, एक स्पेशलाइज पैटर्न को लेके कैसे उस एनर्जी को फ्लो करना है। सो कीलॉन कोड्स एक कॉम्प्लेक्स पैटर्न ऑफ फ्रीक्वेंसी है जो कि इलेक्ट्रोटोनल एनर्जी है, और ये फॉर्म होते हैं electro interwoven geometrical crystalline pattern जो कि टेम्पलेट्स ऑफ लिविंग लाइट और साउंड है, और ये लिविंग है। ओके, कीलॉन कोड्स लिविंग हैं क्योंकि ये कॉन्शियस हैं, हम कॉन्शियस हैं क्योंकि हम कंपोज्ड हैं कीलॉन्स और पार्टिकाई से। सो ये जो है लिविंग लाइट्स हैं और साउंड पैटर्न्स हैं जो हमारा सब एटॉमिक पार्टिकल्स जिस पे बना हुआ है। और ये हमारा फाइनल स्टेप है जहां पे एनर्जी कॉन्शियसनेस और प्री मैटर सब्सटेंस में अभी चीजें हैं। सो कीलॉन कोड्स जो हैं वो लिंक करते हैं कीलॉन्स को प्री मैटर सब्सटेंसेस में, और यहाँ से जो मैटर है वो सॉलिडिफाई शुरू हो जाता है होना, यानी कि डेंसिटी स्टार्ट हो जाती है कीलॉन कोड से। ओके, यहाँ से हमारी डेंसिटी स्टार्ट होती है, शुरू होती है, और ये सेट करते हैं उन पैटर्न्स को, डीएनए के पैटर्न्स को, कि डीएनए का पैटर्न क्या होगा, हमारी बॉडी की रिदम क्या होगी। सो, क्या पैटर्न को कंट्रोल करता है, जो क्रिएट करता है डीएनए को पहली पहली प्लेस पे, वो है कीलॉन कोड्स। और की, कीलॉन्स और पार्टिकाई उसके नीचे होते हैं, बीनीथ होते हैं। सो, पहले कीलॉन्स और पार्टिक कीलॉन्स और पार्टिकाई होते हैं। ओके, यानी पहले पार्टिकाई यूनिट्स हैं, पार्टिकाई यूनिट्स से बेसिकली पार्टिकाई ग्रिड्स बन रही हैं, पार्टिकाई ग्रिड से हमारे कीलॉन्स बन रहे हैं, और कीलॉन से हमारे कीलॉन कोड्स बन रहे हैं। सो ये एक फाउंडेशनल यूनिट्स हैं सब्सटेंसेस के, और जैसे ही हम इवॉल्व करते हैं ऊपर हायर डायमेंशंस में, हम एक्चुअली असेंबल कर रहे हैं हमारी पार्टिकाई ग्रिड्स को, हमारी पर्सनल पार्टिकाई ग्रिड्स को, जो हमारी बॉडी और कॉन्शियसनेस जिसके ऊपर बनी हुई है। ज़्यादा से ज़्यादा यानी मोर और more and more complex जो हम कीलॉन कोड्स को एक क्रिएट कर रहे हैं एक पर्सनल का पार्टिकाई ग्रिड में, उतनी ज़्यादा कॉन्शियसनेस वो समझ पाएगा, वो लेके आ पाएगा। सो, यानी कि अगर हम अपने कीलॉन कोड्स को ब्रेक कर रहे हैं, ब्रेक डाउन कर रहे हैं या उसको तोड़ रहे हैं, सो हमें वो इवॉल्व करेगा, हमारे जेनेटिक कोड को भी वो तोड़ेगा। यानी कि अगर हम अपने अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कीलॉन्स को बना रहे हैं तो हम हाई कॉन्शियसनेस कैरी करेंगे, हम इवॉल्व होंगे और हायर डीएनए कैरी करेंगे। सो, अगर हम बिल्ड कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा कीलॉन कोड्स और इवॉल्व हो रहे हैं, इसका मतलब हम इवॉल्व हो रहे हैं। ओके, लेकिन अगर हम अपने अंदर कीलॉन कोड्स को टेयर डाउन कर रहे हैं, तोड़ रहे हैं, तो हमारा डीएनए भी डीवॉल्व होगा और हमारी कॉन्शियसनेस भी लो होगी। सो, अब हम जानते हैं कि हम सभी की बॉडी के अंदर जंक डीएनए है। सो बेसिकली वो जंक डीएनए क्या है? वो जो जंक डीएनए है वही है डिसमेंटल कीलॉन कोड्स। और जब हम उनको प्लग इन करेंगे वापस से, उनको रीएक्टिवेट करेंगे उन स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए को, सो हम उन सभी कीलॉन कोड्स को जो कि डिसमेंटल हो गए हैं, ओके, उन्हें हम प्लग इन कर लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा कीलॉन्स बिल्ड करेंगे जिससे कि हमारे चक्रास एक्टिवेट होंगे। ओके, अब हम थोड़ा सा और जानते हैं कि जैसे अभी हमने जाना कि अगर हम कीलॉन कोड्स को ब्रेक कर रहे हैं, टेयर डाउन कर रहे हैं, सो हमारी कॉन्शियसनेस लो हो रही है, हमारा डीएनए हम बिल्ड नहीं कर रहे हैं बल्कि डी इवॉल्व कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ आज हम कर्मा और माइज्मा के बारे में भी इसमें ऐड करके जानेंगे कि कैसे कीलॉन कोड्स जो हैं वो हमारे माइज्मा और कर्मा से कनेक्टेड है। सो, अगर हमारे कीलॉन कोड्स ब्रेक हो रहे हैं, ब्रोकन डाउन हो रहे हैं, टीयर डाउन हो रहे हैं, सो वो कॉज करते हैं एक चेन डिसरप्शन हमारी एनर्जेटिक फ्लो ऑफ पार्टिका यूनिट्स के बीच में, जिससे कि हमारी फ्रीक्वेंसी, हमारा इलेक्ट्रोटोनल, हमारा ट्राईफेज, हमारा ट्राइटोन वेव्स डिस्टर्ब होता है और फॉर्म होता है एक bad interwoven geometrical crystalline template जो डेड लाइट और साउंड को क्रिएट करता है। इस डेड लाइट और साउंड को जो टेम्पलेट को क्रिएट हो रहा है, ज्योमेट्रिकल क्रिस्टलाइन टेम्पलेट जिसमें डेड लाइट और साउंड है, इसी को हम माइज्मा कहते हैं, इसी को हम कर्मा कहते हैं। सो, अगर हम ये कह रहे हैं कि हम कर्मा लेके आए हैं, इसका मतलब है कि आपके अंदर के जो कीलॉन कोड्स हैं वो टूट रहे हैं, वो ब्रेक हो रहे हैं, वो ब्रेक डाउन हो रहे हैं। हमें उनको बिल्ड करना है, उन्हें क्रिएट करना है। ओके, सो ये थे हमारे कीलॉन कोड्स। हम बात करते हैं मॉर्फोजेनेटिक फील्ड के बारे में। सो बेसिकली मॉर्फोजेनेटिक फील्ड के बारे में हमने पहले भी बात करी है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। लेकिन आज हम मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को एक अलग तरीके से समझते हैं। सो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो है वो इंटरवोवन पार्टिकल ग्रिड से मिलके बनता है। ये इलेक्ट्रोटोनल यूनिट्स ऑफ कॉन्शियसनेस है जिसमें से हमारी पार्टिकल ग्रिड्स फॉर्म होती हैं और जो standing wave pattern scalar wave grids पे बनती हैं, जो होल्ड करती हैं forms of consciousness with in dimensionalised manifestation. So morphogenetic field अगर हम समझें, सो स्केलर ग्रिड्स हैं जो फॉर्म करते हैं एक स्पेसिफाइड ऑर्डर्ड इंटर रिलेशनशिप के ऊपर। मॉर्फोजेनेटिक फील्ड ही हैं जो गवर्न करती हैं कि कैसे हमारा मैटर मैनिफेस्टेशन होगा, उसका क्या फॉर्म होगा, उसका इवोल्यूशन, हमारा बायोलॉजिकल इवोल्यूशन क्या होगा और हमारी कॉन्शियसनेस कैसे इवॉल्व होगी। मॉर्फोजेनेटिक फील्ड ही वो मैकेनिक्स है जो होल्ड करती है की को, कि जिससे हम मास्टरी ऑफ फिजिकल रियलिटी को मास्टर कर सकते हैं, इसके साथ साथ बायो स्पिरिचुअल इवोल्यूशन कर सकते हैं।
So morphogenetic field basically crystalline structures हैं जो कि ब्लूप्रिंट है मैटर और कॉन्शियसनेस का एक डायमेंशनलाइज स्केल के अंदर। मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो हैं वो अल्ट्रा माइक्रो पार्टिकल से मिलके बनते हैं और ये जो पार्टिकल्स हैं वो हैं पार्टिकाय, पार्टिके और पार्टिकम। ओके, ये है हमारे मॉर्फोजेनेटिक फील्ड। जो हमारा मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है वो है हमारा केव ऑफ क्रिएशन, ओके, जिसको हम स्फेयर ऑफ एमेंती भी कहते हैं। और हम सभी ने सुना है कि हमारा स्फेयर ऑफ एमेंती क्या है। बेसिकली हमारा मॉर्फोजेनेटिक फील्ड का नाम है जो केव ऑफ क्रिएशन के नाम से भी जाना जाता है। और जो हमारा, अ, सेकंड डायमेंशन है यहाँ पे हमारा मॉर्फोजेनेटिक फील्ड होता है। ओके, सो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो है वो एक फॉर्म होल्डिंग स्ट्रक्चर है जो सेट करता है, जो होल्ड करता है डिज़ाइन को, और वो इम्प्रिंट को होल्ड करता है कि क्या मैनिफेस्ट होगा मैटर में। जो कुछ भी हमारे आसपास दिख रहा है उस सभी का एक मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है। और ये जो फील्ड है ये कंटेन करता है बेसिक स्ट्रक्चर उस बायोलॉजिकल फॉर्म को, उस कॉन्शियसनेस को, अ, मैनिफेस्ट करने के लिए। ओके, सो, जिस तरीके से मॉलिक्यूल्स जो हैं असेंबल होंगे वो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड में ही वो इम्प्रिंट है, वो इंस्ट्रक्शन सेट्स हैं हमारे डीएनए के। हमारा डीएनए भी मैनिफेस्ट होता है मॉर्फोजेनेटिक फील्ड से। मॉर्फोजेनेटिक फील्ड ही इंस्ट्रक्शंस देता है स्ट्रक्चर को, मैटर को। ओके, सो ये है हमारा मॉर्फोजेनेटिक फील्ड। सो, अब हमने जाना, अब हम समझ चुके हैं कि हमारा जो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है वो टेम्पलेट ऑफ क्रिएशन है, जिसपे हमारा मैटर और एवरी मैटर जो है वो मैनिफेस्ट होता है। सब कुछ हमारे आसपास जो है उसका जो इंस्ट्रक्शन सेट है वो हमारा मॉर्फोजेनेटिक फील्ड में लिखा हुआ है। और जो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है वो एक स्केलर ग्रिड्स हैं जो कि माइन्यूट पैटर्न जो कि लाइट साउंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पे बिल्ड की गई है। ये डायरेक्टली अफेक्ट होती है लाइट से, साउंड से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से। ओके, हर एक थॉट जो हम क्रिएट कर रहे हैं वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नेचर है एनर्जी का, जो कि मॉर्फोजेनेटिक फील्ड के अंदर क्रिएट हो रहा है, जो आइदर हमारी वाइब्रेशनल रेट को इंक्रीज करेगा या लो करेगा, जिससे कि हमारी बॉडी की वाइब्रेशन जो है, कॉन्शियसनेस जो है वो रेज होगी या लो होगी। सो, जो भी thoughts, quality, externalisation, sound, light, electromagnetism, vibration, ये सब डायरेक्टली अफेक्ट करते हैं हमारी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को। सो, जो साउंड है वो होल्ड करते हैं पावर जो एग्जिस्ट करता है सेम वेव स्पेक्ट्रा वो परसीव करते हैं हम साउंड के तरीके से। यानी कि हमारी जो भी हम क्वालिटीज एक्सटर्नलाइज जो भी हम साउंड सुनते हैं, लाइट सुन, लाइट है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है, वाइब्रेशन है, ये हमारे डायरेक्टली अब मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को इफेक्ट करते हैं। और साउंड होल्ड करता है पावर, क्योंकि हमारे अंदर जो वेव स्पेक्ट्रा है वो हम साउंड को परसीव कर सकते हैं। हर दिन जो भी हमारे आसपास हमारे एनवायरनमेंट में जो भी साउंड्स हैं, जो भी इनर साउंड्स हैं, हमारे खुद के थॉट्स का, इमोशंस का, वो सब कुछ इफेक्ट करते हैं हमारी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को। सो, जो भी I am word programmes हैं वो सेट करते हैं पावरफुल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रोग्राम्स हमारी मॉर्फोजेनेटिक क्रिस्टल बॉडी के अंदर। हमारी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को क्रिस्टल बॉडी भी बोला जाता है। ओके, सो बेसिकली ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जाना कि जो हमारी पार्टिकाई ग्रिड्स हैं वो एक फैब्रिक है जो कि मॉर्फोजेनेटिक फील्ड का एक फैब्रिक है, ओके, जो कि इंटरवोवन स्ट्रैंड्स जो हैं उसी को हम पार्टिकाई ग्रिड्स बोलते हैं। और जो पार्टिकाई ग्रिड्स जो इंटरवोवन ये जो स्ट्रैंड्स बन रहे हैं ये पार्टिकाई यूनिट से बनते हैं और पार्टिकाई यूनिट्स के साथ साथ जो पार्टिकम पार्टिके हैं ये सब इकट्ठे होके ग्रुप करते हैं और ग्रुप बन करके ये कारपेट ऑफ लाइट बनता है। ओके, इसके बाद हमने जाना कीलॉन्स क्या होते हैं, कीलॉन्स के साथ हमने जाना कीलॉन कोड्स क्या होते हैं और हमने ये जाना कि मॉर्फोजेनेटिक फील्ड क्या होती है। कीलॉन्स के बारे में हमने जाना कि कैसे कीलॉन्स जो हैं वो थ्री डी कैरियर्स हैं उस कॉन्शियसनेस के, ये क्रिस्टल क्लस्टर्स हैं जो पार्टिकल ग्रिड के ऊपर बनते हैं। ओके, कीलॉन कोड्स जो हैं वो कॉन्शियसनेस को थ्री डी में लेकर के जाने का काम जो है वो कीलॉन कोड्स करते हैं। इसके साथ साथ हमने जाना कि कैसे अगर हम हमारे कीलॉन्स को क्रिएट कर रहे हैं, अगर बिल्ड कर रहे हैं तो हमारा डीएनए हाई होगा, हमारी कॉन्शियसनेस हाई होगी। ओके, इसी तरीके से अगर हम कीलॉन्स को तोड़ रहे हैं, ब्रेक डाउन कर रहे हैं, टेयर अपार्ट कर रहे हैं तो हमारी कॉन्शियसनेस लो होगी, हमारा माइज्मा जनरेट होगा, हमारा कर्मा जनरेट होगा। इसके साथ साथ हमने जाना कि जो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है वो क्या है। ओके, सो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड के बारे में भी हमने बात करी। अब जो नेक्स्ट आता है वो है हमारा कथारा ग्रिड। कथारा ग्रिड के बारे में हम नेक्स्ट पार्ट में जानने वाले हैं और नेक्स्ट पार्ट में हम जानेंगे कि कैसे हमारा जो ओरिजिनल कथारा ग्रिड है जिसमें ट्वेल्व सर्कल्स आते हैं वो क्या है। इसके साथ साथ हम जानेंगे कि जो हमारा कबाला है जिसमें टेन सर्कल्स या इलेवन सर्कल्स हैं वो क्या है, क्योंकि जो हमारा कथारा ग्रिड है ये बेसिकली हमारा यूनिफाइड फील्ड ऑफ कॉन्शियसनेस है। ओके, जो हमारा कथारा ग्रिड है ये हमारा यूनिफाइड फील्ड ऑफ कॉन्शियसनेस है और इस यूनिफाइड फील्ड ऑफ कॉन्शियसनेस में अगर एक भी डायमेंशन आप हटा रहे हैं तो वो यूनिफाइड फील्ड ऑफ कॉन्शियसनेस नहीं रह जाता, फिर वो आपका फाइनाइट कॉन्शियसनेस बन जाता है। सो, इसके बारे में हम डिटेल से नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे। इसके साथ साथ हम जानेंगे कि हमारे एक टाइम मैट्रिक्स के अंदर कितने सारे कथारा ग्रिड आते हैं, उस कथारा ग्रिड्स को हम क्या बोलते हैं जिन्हें हम एका वेका सिस्टम कहते हैं, और कथारा ग्रिड किस तरीके से अलाइन होते हैं। हमारे यूनिवर्स में, एक यूनिवर्स में कितने सारे कथारा ग्रिड्स हैं, कितने क्वाड्रेंट्स ऑफ कथारा ग्रिड्स हैं, इन सभी के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। इसके बाद जो है आ, हम कथारा ग्रिड को जानने के बाद हम हमारी क्रिस्टल बॉडी को जानना शुरू करेंगे। ओके, होप आप समझ पाए होंगे आज के वीडियो में हमारी पार्टिकाई ग्रिड्स, हमारे कीलॉन्स, कीलॉन कोड्स और morphogenetic field. So sending you lots of love, healing and happy energies to all my soul family जो ये मेरा वीडियो देख रहे हैं। Take care of yourself and I will see you all soon.